Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Neo World Tech. दोस्तों मेरा नाम है नवीन और आप सभी के लिए बड़ी गुड न्यूज़ है क्योंकि ओएनजीसी में आ चुकी है नई भर्ती। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप सभी के लिए दो नई गवर्नमेंट जॉब की जानकारी लेकर आए हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ओएनजीसी की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि बिना एग्जाम के बिल्कुल सीधी भर्ती है। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल ठीक सुना, यहां पर आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होने वाली है। अगर आप भी ओएनजीसी के अंदर सिलेक्शन पाना चाहते हैं बिना एग्जाम के तो अप्लाई जरूर कीजिएगा, बिना एग्जाम के आपको ये नौकरी मिलने वाली है। वहीं दोस्तों इस वैकेंसी के लिए ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि आप इंडिया के किसी भी स्टेट या डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं गाइज, आप सभी कैंडिडेट्स जो है मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई कैसे करना है, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होगा, कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, कौन कौन सी प्रोफाइल पे ये वैकेंसी है, कंप्लीट जानकारी हम आपको देंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से शिकायत भी रहती है कि आप वीडियो देखते हैं बट लाइक नहीं करते, तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। रोजाना इसी प्रकार गवर्नमेंट जॉब की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर एक नई भर्ती की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि ओएनजीसी की नई भर्ती है इस साल 2023 की। दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, बिना एग्जाम के सीधी भर्ती है और हम आप सभी के लिए दो नई वैकेंसी की अपडेट लेकर आए हैं आज के इस वीडियो में। तो यहां पर आपको जो सैलरी मिल रही है पचहत्तर हजार रुपए पर मंथ आपको सैलरी मिल रही है और ऑल इंडिया की ये जॉब है, मेल फीमेल सभी के लिए। तो चलिए आपको बताते हैं कैसे आपको अप्लाई करना है, डिटेल्स में आपको जानकारी देते हैं सीधा Official Website के माध्यम से। तो दोस्तों हमारी जो नंबर वन वेबसाइट है वो है tips viral buzz dot X Y Z. यहाँ पर आपको सबसे पहले नई जॉब्स की अपडेट दी जाती है, तो वेबसाइट पर विजिट कीजिएगा। आप चाहें तो इसे गूगल में भी सर्च कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं, या फिर अगर आप ग्रेजुएट पास हैं, अगर आप नौकरी पाना चाहते हैं रेलवे, एसएससी, बैंक, पुलिस या आर्मी किसी भी सरकारी डिपार्टमेंट में, तो भी आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, जानकारी लेकर के अप्लाई कर सकते हैं। ये सेकंड नंबर की वेबसाइट है neo world tech dot co dot in. तो दोस्तों हम आ चुके हैं हमारी Official Website पर और आज हम बात करेंगे ओएनजीसी की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में, जिसका नया ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है इस साल 2023 का। दोस्तों साथ ही साथ आपको बता दें कि एक और नई भर्ती निकाली गई है इंटेलिजेंस ब्यूरो की तरफ से, आईबी की तरफ से। अगर आपने इसके लिए अप्लाई नहीं किया है तो आज ही अप्लाई कीजिएगा, आवेदन शुरू हो चुके हैं। ये जो भर्ती है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से निकाली गई है, जो कि जूनियर इंटेलिजेंस ऑफिसर की पोस्ट पर वैकेंसी है। ये जो भर्ती है ग्रेड टू की भर्ती है, लगभग 800 पोस्ट पर भर्ती निकाली गई है। आवेदन आपसे दोस्तों ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं, ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। वहीं सैलरी की बात की जाए तो पच्चीस हजार पाँच सौ से इकतालीस हजार सौ रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिल रही है। ये मिनिमम आपका बेसिक पे स्केल है। इसके अलावा आपको ग्रेड पे भी मिलेगा, अलग से आपकी सैलरी में इंक्रीमेंट भी रहेंगे हर बार, ठीक है। वहीं एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ है, एससी एसटी पीडब्ल्यू और फीमेल्स के लिए चार सौ पचास है। और पेमेंट जो है इनका आपको ऑनलाइन करना होगा किसी भी माध्यम से।
Age limit की बात की जाए तो कम से कम 18 साल की एज होनी चाहिए, मैक्सिमम जो है 27 साल तक के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन का प्रोसेस सीबीटी बेस्ड एग्जाम के थ्रू रहेगा। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो यहाँ पर डिप्लोमा और डिग्री पास के लिए भर्ती है। दोस्तों इसके आवेदन जो है 2 जून से ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं, 23 जून 2023 इसकी लास्ट डेट है। यह रहा लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं ओएनजीसी की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। दोस्तों ऑयल और नेचुरल गैस कॉर्पोरेशन लिमिटेड ओएनजीसी की तरफ से आ चुकी है इस साल 2023 की नई भर्ती। ये जो भर्ती है आप देख सकते हैं कंप्यूटर ऑपरेटर की पोस्ट पर है और प्रोग्रामिंग असिस्टेंट की पोस्ट पर है। आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं जो कि ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। सिलेक्शन का प्रोसेस बिना एग्जाम के रहेगा, सीधी भर्ती है, ठीक है। सैलरी की बात की जाए तो 7,000 से 9,000 रुपए एज ए स्टाइपेंड आपको मिल रहा है। एज लिमिट जो है कम से कम 18 साल है, अधिकतम जो है 35 साल है, ठीक है। एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो 10th क्लास पास कैंडिडेट जो है अप्लाई कर सकते हैं। कुल वैकेंसी जो है 20 है और आवेदन जो है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, 25 जून तक आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है 25 जून 2023 है। ये रहा लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ। यहाँ पर आप आकर के चेकआउट कर सकते हैं कौन कौन सी पोस्ट पर वैकेंसीज हैं, कंप्लीट जानकारी है, नंबर ऑफ वैकेंसी क्या है, सैलरी स्टाइपेंड कितना मिल रहा है और यहाँ पर जो है क्वालिफिकेशन क्या है, 10th पास, ठीक है। तो 10वीं पास के लिए वैकेंसी आज ही अप्लाई कीजिएगा। कोई भी डाउट है तो कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.